स्टूडेंट, इस वीडियो में हम बीए प्रथम वर्ष BA first year में आने वाले इंपॉर्टेंट प्रश्न के ऊपर बात करेंगे कि कौन से ऐसे प्रश्न हैं जो हर साल दोस्तों BA first year में पूछे जा सकते हैं। 100% आने का चांस हो सकता है आपके एग्जाम में। और यहाँ पर चाहे आप प्राइवेट के स्टूडेंट हो, चाहे Regular के स्टूडेंट हो, चाहे आपका सेमेस्टर वाइज एग्जाम होता होगा या एनुअली यानी कि वार्षिक एग्जाम होता होगा, आप बिल्कुल सही वीडियो में जुड़े हो। आपका पूरा डाउट इस वीडियो में क्लियर होने वाला है। टोटल यहाँ पर आपका पाँच यूनिट होता है, unit one, unit two, unit three, unit four, unit five. तो यूनिट वन से लेकर यूनिट फाइव का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर हम बारी बारी से बात करने वाले हैं। आप कम समय में बेस्ट तैयारी यहाँ से कर सकते हैं। यदि आपने साल भर बिल्कुल भी कुछ पढ़ाई नहीं की है और आपका कल एग्जाम है तो भी आप अच्छे से यहाँ पर ला-, नंबर ला सकते हैं और आप पास हो सकते हैं। ऐसा आपको टिप्स ट्रिक बताने वाला हूँ, तो वीडियो पर आप अंत तक जरूर बने रहिए, बहुत ही हेल्प इस वीडियो से आपका होने वाला है। कहाँ से पढ़ना है प्रश्न मिलने के बाद, इसके बारे में भी आपको बताऊंगा। कैसे लिखना है, देखो बीए में ना सबसे ज़्यादा बता रहा हूँ मैं, बीए में जो भी स्टूडेंट होंगे उनको ना लिखना आना चाहिए। कैसे लिखना है, ये जो भी स्टूडेंट कैसे लिखना है इसको सीख लिया, चाहे वो साल भर पढ़ा हो या नहीं पढ़ा हो, चाहे वो बिना पढ़े एग्जाम में गया हो, लेकिन उसको नॉलेज है कि कैसे लिखा जाता है बीए के एग्जाम में, वो पास होके आ सकता है, अच्छा स्कोर भी कर सकता है। क्योंकि चेकर के पास उतना ज़्यादा समय नहीं होता पढ़ने के लिए, इसलिए लिखावट पर ज़्यादा फोकस आपको करना है। कैसे लिखा जाता है इसको पहले आपको सीख लेना है। कैसे लिखना है इसके बारे में ऑलरेडी 20 मिनट का वीडियो मैं बना चुका हूँ। पेपर में क्या गलती नहीं करना चाहिए जाकर आप देख सकती हैं, यूट्यूब में अपलोड है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हूँ। आइए BA first year का हम यूनिट वन का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानते हैं और कैसे आपको तैयारी करना है कम समय में, इसके ऊपर बात करते हैं। तो सबसे पहला चैप्टर है हमारा हिंदी विषय का। हिंदी तो कॉमन है, चाहे बीए के स्टूडेंट हो, चाहे बीएससी के स्टूडेंट हो, चाहे बीकॉम का, हिंदी लैंग्वेज तो सब में कॉमन होता है। तो ये हिंदी भाषा पढ़ने वाले सभी बीए, बीएससी, बीकॉम के फर्स्ट ईयर स्टूडेंट के लिए है। सबसे पहला आपका चैप्टर है पल्लवन। तो इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें आता है पल्लवन का अर्थ, परिभाषा और महत्व। देखो पल्लवन ही मेन है, आपको घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछा जाता है। देखो एक ही क्वेश्चन को कई बार घुमा फिरा के पूछा गया है। पल्लवन का परिभाषा देते हुए महत्व लिखिए बोला है, इसी क्वेश्चन को इस प्रकार लिखा है, पल्लवन की परिभाषा लिखते हुए महत्व उपयोगिता को बताइए, पल्लवन का अर्थ बताते हुए उपयोगिता लिखिए, पल्लवन का तात्पर्य बताते हुए विशेषता लिखिए। आपको सिर्फ यार कुछ याद नहीं रहेगा, सिर्फ पल्लवन नाम याद रखना। यदि पल्लवन आ गया और पल्लवन आ गया तो परिभाषा पूछा तो परिभाषा लिखना, महत्व बोला है तो महत्व लिखना, उपयोगिता बोला है तो आपको उपयोगिता लिखना है। अब आखिर क्वेश्चन तो जान लिए, लिखना कैसे आपको बता दूं, कम समय है आपके पास तो आपको कुछ ज़्यादा नहीं करना है।
आपको सिर्फ यूट्यूब इस प्रकार से ओपन कर लेना है और यूट्यूब में एक यूनिट पाँच यूनिट होता है और एक यूनिट को आपको कम से कम दस मिनट देना है। कितना मिनट? दस मिनट देना है। देखो मैं यूट्यूब में पल्लवन करके सर्च मार लिया हूँ, यहाँ पर पल्लवन का स्टोरी आ चुका है, देख सकते हैं ग्यारह मिनट का स्टोरी है। तो आपको कुछ नहीं करना है, सेटिंग पर जाना है और प्ले बैक स्पीड को आपको डेढ़ गुना कर लेना है लगभग, और यहाँ पर पल्लवन का पूरा जानकारी आपको वीडियो में दिख जाएगा, यानी कि पूरा ना स्टोरी कवर हो जाएगा। यदि आप किसी भी चीज़ का स्टोरी कवर कर लेते हैं तो आपको चैप्टर का क्वेश्चन देखने की ज़रूरत नहीं पड़ता, ऑटोमेटिक आप लिख सकते हैं। तो यार नोटिस कीजिए कि आप जिस भी चैप्टर को पढ़ रहे हैं यूट्यूब में जाके सर्च कीजिए स्टोरी पल्लवन, बाजू में स्टोरी लिख देना, दस से पंद्रह मिनट की स्टोरी आएगा, फास्ट फॉरवर्ड कर देना वीडियो को, अब स्टोरी को समझ जाओगे, ऑटोमेटिक आप अपने शब्दों में लिख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि गाइड में जो है वही आपको लिखना है, अपने शब्दों में जितना आपको मालूम है वहाँ पर एक्सप्लेन करके लिख सकते हो। तो चलिए पल्लवन का अर्थ मैं आपको बता देता हूँ सिंपल सा। पल्लवन का मतलब होता है विस्तार करना, बड़ा करना। किसी भी छोटा सा वाक्य है उसको थोड़ा बड़ा करके बताना पल्लवन कहलाता है। तो पल्लवन का अर्थ आपको ना बीए में सिर्फ हेडिंग याद रखना, हेडिंग यदि हेडिंग याद है तो अंदर में आप थोड़ा बहुत इसका नॉलेज लिख सकते हैं, क्योंकि चेकर सिर्फ हेडिंग को देखेगा, इसलिए हेडिंग को जरूर याद रखना। तो पल्लवन का अर्थ ही ना, पल्लवन का अर्थ है छोटे से चीज़ को बड़ा करके बताना, किसी भी चीज़ को विस्तार करके बताना, बस इतना आप लिख सकते हैं। फिर यहाँ पर पल्लवन की परिभाषा, वो तो पल्लवन का अर्थ मैं बताया हूँ, अब पल्लवन की परिभाषा में आपको क्या लिखना है, हेडिंग डालना और सिर्फ पल्लवन का परिभाषा क्या, पल्लवन का अर्थ होता है पल्लवन उत्पन्न करना, यानी कि विषय का विस्तार करना। राजेंद्र जी कहते हैं कि पल्लवन का अर्थ बड़ा करना होता है, विस्तार करना। सेम परिभाषा में आपको वही चीज चिपकाना है, बस यहाँ पे राजेंद्र प्रसाद लिखना है और लिखना है पल्लवन का अर्थ होता है विस्तार करना विषय का। तो एक बस आपको परिभाषा याद रखना है, ठीक है। उसके बाद आपको पूछते हैं पल्लवन की उपयोगिता या पल्लवन का महत्व, तो आपको कुछ नहीं करना है। देखो पल्लवन का महत्व क्या, दो तीन लाइन आपको पढ़ लेना है, दो तीन लाइन आपको सिर्फ याद। अब पल्लवन का क्या उपयोगिता होगा, देखो भाई बहुत सारे ग्रंथ होते हैं संस्कृत का, उसमें छोटे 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 जो श्लोक लिखे होते हैं, तो क्या करता है जो लेखक होता है, जो पढ़ने वाला होता है, छोटे छोटे वाक्य को बड़ा बड़ा करके संक्षिप्त में करता है। क्यों? क्योंकि उसे ना लोगों को आसानी से समझ में आ जाता है। तो पल्लवन का बहुत बड़ा महत्व है कि कोई भी चीज़ यदि श्लोक के रूप में लिखा होगा, छोटे भाषा के रूप में लिखा होगा, जो किसी व्यक्ति को समझ नहीं आ रहा है और उसको कोई बड़ा करके बता रहा है, विस्तार करके, तो सामने वाले को बहुत अच्छा ढंग से समझ में आ जाता है। यही पल्लवन का उपयोगिता है और जो उपयोगिता होता है ना, यही इसका महत्व होता है। बस सिर्फ आपको हेडिंग को याद रखना है और कुछ भी नहीं करना है, बाकी आप ऑटोमेटिक लिख सकते हो। फिर पूछा पल्लवन की अब विशेषता क्या है। अब पल्लवन की विशेषता, अब देखो आप पल्लवन का मतलब क्या है, छोटे चीज को बड़ा करके बताना। तो छोटे चीज को जब आप बड़ा करके बताते हैं तो इसमें क्या विशेषता है ये बताना है। तो पहला स्पष्टता, स्पष्टता, जब भी आप छोटे भी चीज़, छोटे चीज़ को बड़े करके बता रहे हो तो उससे एक स्पष्टता आती है कि हाँ ये बंदे ने छोटे चीज़ को बड़ा करके बताया है, यानी एकदम अच्छे से विस्तार करके बताया है, तो एकदम आसानी से समझ में आ जाता है। तो आपको लिखना है कि पल्लवन से, पल्लवन का अर्थ होता है विस्तार करना, जिससे कोई भी वाक्य को स्पष्ट रूप से समझा जा सकता है, स्पष्टता का भाव इसमें देखने को मिलता है, ऐसा आप लिख सकते हैं। सिर्फ पॉइंट को आपको नज़र रखना है। दूसरा कल्पना शक्ति। देखो अब पल्लवन जब भी कोई व्यक्ति लेखक पल्लवन करेगा तो कल्पना जरूर करेगा कि मैं सही अनुवाद कर पा रहा हूँ कि नहीं, सही ढंग से वाक्य को लिख पा रहा हूँ कि नहीं। तो वही लिख सकते हैं कि पल्लव, पल्लवन करने वाले लेखक या व्यक्ति में बौद्धिक क्षमता होना चाहिए, सोचने समझने की क्षमता होना चाहिए। अब सोचो एक व्यक्ति है जो कोई भी वाक्य लीजिए, गागर में सागर भरना, क्रोध में लोग पागल हो जाते हैं, प्यार अंधा होता है। अब एक व्यक्ति है जो इसका मतलब समझ ही नहीं पा रहा, मतलब उसमें बौद्धिक क्षमता है ही नहीं, कल्पना शक्ति है ही नहीं, ठीक है ना। तो पल्लवन करने वाले लेखक व्यक्ति में कल्पना शक्ति होना चाहिए। तीसरा अध्ययनशीलता। अब कोई भी व्यक्ति होगा भाई पल्लवन करेगा, किसी चीज़ को विस्तार करेगा तो थोड़ा बहुत तो नॉलेज होगा, पढ़ने लिखने के तो आएगा ना, तो अध्ययनशीलता का भाव उसमें होना चाहिए। तो ये भी आप लिख सकते हैं कि पल्लवन करने वाले व्यक्ति में अध्ययनशीलता का भाव होना चाहिए और पढ़ा लिखा होना चाहिए, तभी वो वाक्य को समझ पाएगा। उसके बाद भा-, उसके बाद आप तीन पॉइंट हो गया, भाषागत सुबोधता। भाषागत सुबोधता, देखो पल्लवन स्पष्ट एवं सुबोध भाषा में संभव है। तो अब कोई भी पल्लवन करेगा तो पल्लवन करने के लिए उसको भाषा का ज्ञान होना चाहिए, भाषा का ज्ञान जिसको नहीं होगा वो पल्लवन बिल्कुल भी नहीं कर पाएगा। तो ये था पल्लवन का बेसिक डिटेल। उम्मीद करता हूँ पल्लवन का क्वेश्चन का आंसर आप लिख पाओगे। पल्लवन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, पल्लवन नाम सुनोगे ना, आपको सिर्फ और सिर्फ जितना बताऊँ उतना आपको लिखना है। और अधिक जानकारी के लिए यार वीडियो को आप देख लीजिए, कौन सी वीडियो, यूट्यूब में जाके स्टोरी सर्च मारो पल्लवन का, 10 मिनट का होगा, पूरा डिटेल से और एक्सप्लेन हो जाएगा। मुझे बहुत सारा क्वेश्चन बताना है, वीडियो लंबा हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखो इस चैप्टर का दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुशल विस्तारक गुणों की विवेचना कीजिए। क्या करना है, कुशल विस्तारक गुणों की विवेचना कीजिए। कुशल विस्तारक गुण, तो आपको मैं एक बात बता रहा हूँ, कुशल विस्तारक गुण मतलब समझ पर पल्लवन से ही रिलेटेड है ये। तो आपको सिर्फ इस ये जो पॉइंट है इसको याद रखना, गहन अध्ययनशीलता, जो कुशल विस्तारक हो, किसी भी चीज़ को विस्तार करके बता रहे हो उसमें क्या गुण होना चाहिए। एक बात बता दूं, इसके जगह आप चाहे चाहते हो तो पल्लवन की जो विशेषता है, स्पष्टता, कल्पनाशीलता, अध्ययनशीलता, भा, भाषागत सुबोधता, तो सेम यार आप सेम टू सेम कुशल विस्तारक के गुण की विवेचना में सेम पल्लवन की विशेषता को आप लिख सकते हैं। बाकी ये सब पॉइंट आपको याद करने की अलग से कोई भी नीड नहीं है, कोई भी जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको पल्लवन की विशेषता होगा, इसी को कुशल विस्तारक गुण के विशेषता में आपको चिपका देना है, पूरा नंबर मिलेगा, टेंशन बिल्कुल मतलब दोनों का मतलब एक ही होता है।
अब इस प्रकार का क्वेश्चन भी आता है। ये तीसरा क्वेश्चन बता रहा हूँ आपको, क्रोध अंधा होता है। देखो क्रोध अंधा होता है, पेपर में लिखेगा कि क्रोध अंधा होता है, इसका पल्लवन कीजिए। पल्लवन मतलब क्रोध अंधा होता है, इसको हम लोग को ना बड़ा करके बताना, थोड़ा विस्तार करके, ताकि कोई भी व्यक्ति आसानी से ना उसको समझ सके। तो आप लिख सकते हैं ना, क्रोध अंधा होता है, व्यक्ति क्रोध में इतना पागल हो जाता है कि वह सच को मानने को तैयार ही नहीं होता। और ऐसा व्यक्ति हमेशा ना दुख पाता है संसार में, क्योंकि वो इतना क्रो-, किसी के क्रोध में इतना पागल हो जाता है, लालच में इतना अंधा हो जाता है कि उसको सच दिखाई नहीं देता। तो आपको बस थोड़ा सा डिस्क्राइब करना है, क्रोध अंधा होता है, आप समझ गए होंगे, थोड़ा सा आप देख लेना और जैसे मैं बताऊँ वैसे आप लिख सकते हैं, यहाँ पे लिखा भी है। क्रोध एक उग्र मनोविकार है। क्रोध के आवेग में जो मनुष्य होता है ना, विवेक खो देता है, उसे सत्य असत्य का ज्ञान नहीं होता, वो अपने भी अपने भी ना अपना जो बात है उसी में अड़ा रहता है, सामने वाला का सत्य बात सुनने को तैयार ही नहीं होता, इसलिए क्रोध को अंधा कहा गया है। फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट, ईश्वर किसी विशेष जाति धर्म का नहीं होता, इसका पल्लवन करना है। देखो भगवान मतलब ईश्वर, हम लोग बोलते हैं ईश्वर को हम लोग, ईश्वर को हम लोग ईश्वर जब देखो ईश्वर भी किसी विशेष जाति का नहीं, ऐसा नहीं कि ईश्वर मेरा है ईश्वर आपका, ईश्वर भाई कोई विशेष जाति से रिलेटेड नहीं है, ईश्वर किसी धर्म से रिलेटेड नहीं है, ईश्वर भाई सबका है, लेकिन नाम उसका अनेक है, कोई उसे ईश्वर कहेगा, कोई खुदा कहेगा, कोई गॉड कहेगा। और ईश्वर जो प्राणी मात्र की रक्षक है, हम सब भाई ईश्वर की संतानें हैं, हम सब मनुष्य क्या है, एक समान है, कोई में भेदभाव नहीं करना चाहिए। जैसे एक पिता जो है ना अपने सभी संतानों को समान समझता है, वैसे ईश्वर जो होते हैं ना ये भी सभी प्राणी को ना समान रूप से देखता है। ऐसा नहीं कि ये, ये अमीर है तो ईश्वर उसके उसको ज़्यादा साथ देगा, ये गरीब है तो ऐसा नहीं भाई, ईश्वर किसी का नहीं भाई, किसी जाति धर्म का नहीं है। समझ गए होंगे, पल्लवन आप कर सकते हो। फिर नेक्स्ट Important Question है इस यूनिट का अनुवाद। अनुवाद का अर्थ क्या होता है? तो सिंपल सा अनुवाद का अर्थ क्या होता है, किसी भी भाषा को भाई ट्रांसलेट करना। जैसे आप, आपको जैसे किसी को हि-, हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करना या तो इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट करना, इसे अनुवाद कहते हैं। तो पेपर में आता है अनुवाद का अर्थ क्या होता है, तो देखो अनुवाद का अर्थ होता है किसी के कहने के बाद कहना। अनुवाद का अर्थ क्या होता है, किसी के कहने के बाद कहना। सिंपल से याद रखना, अनुवाद का अर्थ क्या होता है, किसी के कहने के बाद कहना। और अनुवाद क्या भाई, अनुवाद एक ट्रांसलेशन, अनुवाद, अनुवाद को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, ट्रांसलेशन। अनुवाद को इंग्लिश में ट्रांसलेशन करते हैं, जैसे हिंदी को इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं, चाहे इंग्लिश को हिंदी में, कोई भी भाषा को किसी अन्य भाषा में ट्रांसलेट करना ही अनुवाद है। और अनुवाद का अर्थ पेपर में डायरेक्ट पूछता है, तो याद रखना किसी के कहने के बाद कहना यही अनुवाद है। उसके बाद आता है स्रोत भाषा एवं लक्ष्य, बहुत इंपॉर्टेंट है, फाइनल ईयर के एग्जाम में भी ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था। स्रोत भाषा और लक्ष्य भाषा क्या है, तो ध्यान देना भाई। देखो अनुवाद का मतलब क्या है, भाषा को ट्रांसलेट करना। तो ना जिस भाषा को, जिस जो जैसे हिंदी में लिखी गई कविता को अंग्रेजी में ट्रांसलेट किया जा रहा है, क्या लिखा है, हिंदी में लिखी गई बातों को अंग्रेजी में ट्रांसलेट कर रहे हैं। तो जिस भाषा को हम लोग ट्रांसलेट करते हैं, जिस भाषा को हम लोग क्या करते हैं, ट्रांसलेट करते हैं, उसे हम लोग स्रोत भाषा कहते हैं। क्या कहते हैं, स्रोत भाषा। और जिस भाषा में ट्रांसलेट हो जाता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, लक्ष्य भाषा। जैसे मुझे हिंदी आता है, क्या आता है, हिंदी, और मैं हिंदी को ना अंग्रेजी में ट्रांसलेट करना चाहता हूँ, तो जिसमें मैं ट्रांसलेट करना चाह रहा हूँ उसको हम लोग क्या बोलेंगे, लक्ष्य भाषा। जो भाषा मुझे आता है उसको क्या बोलेंगे हम लोग? स्रोत भाषा। तो स्रोत भाषा और लक्ष्य भाषा आप लिख सकते हैं, ठीक। क्या लिखना, देखो, एक भाषा के कथन को दूसरी भाषा के कथन में बदलना अनुवाद कहलाता है। अनुवाद का देख सिंपल डेफिनेशन और दिया, एक भाषा के कथन को दूसरी भाषा में बदलना अनुवाद। मैं बोला था ना, एक भाषा को दूसरी भाषा में बदलना क्या कहलाता है? अनुवाद कहलाता है। अब अनुवाद में दो टाइप होता है, जिस भाषा, जिस भाषा, जिस भाषा से आप, जिस भाषा में आप ट्रांसलेट कर रहे हो वो लक्ष्य भाषा, और जो भाषा में लिखा होगा वो स्रोत भाषा। जैसे हिंदी में, हिंदी से आप अंग्रेजी में ट्रांसलेट कर रहे हो तो जिसमें ट्रांसलेट हो रहा है वो हमारा लक्ष्य भाषा होगा, लक्ष्य टारगेट। और जिस भाषा से आप ट्रांसलेट कर रहे हैं उस भाषा को स्रोत भाषा कहेंगे। याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब जैसे उर्दू भाषा है और हिंदी, उर्दू देख, उर्दू से मैं हिंदी में ट्रांसलेट कर रहा हूँ तो उर्दू हमारा क्या हो गया? स्रोत भाषा। क्या हो गया? स्रोत। और मैं जिसमें ट्रांसलेट कर रहे हैं ना वो कौन सा भाषा होगा हमारा? लक्ष्य भाषा, लक्ष्य, समझ गए होंगे आप। उसके बाद यूनिट वन का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई ईदगाह। ईदगाह एक कहानी है जो मुंशी प्रेमचंद्र के द्वारा लिखा गया, बहुत अच्छा कहानी है भाई। आप यूट्यूब में ना एक बार जरूर सर्च मार के देखिए, ईदगाह लिखिए बस, ईदगाह ना कहानी, ईदगाह कहानी दस या पंद्रह पाँच मिनट की स्टोरी है, बहुत अच्छे से डीपली क्लियर हो जाएगा भाई एकदम। इसे ना क्वेश्चन आता ही आता है ना, तो ईदगाह कहानी जरूर से यूट्यूब में सर्च मार, एकदम आसान से यार समझ में आ जाएगा। और यदि आपके पास ये गाइड होगा ना तो इससे भी आप आराम से समझ सकते हैं। देखो बहुत सिंपल से दिया है, ईदगाह के बारे में कुछ भी आएगा ना आप सेम स्टोरी लिख सकते हो, एकदम यूट्यूब में सर्च मार के समझिए यार, बहुत देखो इसमें कुछ नहीं था भाई। ईदगाह जो था मुंशी प्रेमचंद्र के द्वारा लिखा गया था। कहानी में ना हामिद जो एकमात्र आठ वर्ष वाला था, ईदगाह ना, ईदगाह नहीं, ईदगाह कहानी में क्या था मालूम है? एक लड़का था जिस, जिसका नाम हामिद था, वो ना आठ वर्ष का था। वह एक परिपक्व व्यक्ति की भांति किस तरह समझदारी का परिचय देता है, प्रेमचंद्र इसी बात को रोचकता से बताया है। कहानी का प्रमुख पात्र हामिद और उसकी दादी अमीना। देखो ईदगाह कहानी में क्या था, हमीद था एक आठ वर्ष का बालक था। हमीद के ना पिता मा, माता पिता नहीं थे, हमीद के माता पिता नहीं थे। हमीद ना अपनी दादी अमीना के साथ रहता था। हमीद के माता पिता इस संसार से नहीं थे, जैसा कि मैं आपको स्टोरी में बता चुका हूँ। हामिद जो था अपनी बूढ़ी दादी के साथ रहता था। दादी छोटा मोटा काम करके किसी तरह हामिद और अपना भरण पोषण करती थी। वह हामिद की सब इच्छा को पूरी नहीं कर पाती थी। इस तरह कुछ दिन बाद ईद का त्यौहार आता है। सभी लोग मेले में घूमने जा रहे हैं। हामिद मेले में जाने के लिए बहुत उत्साहित है। दादी हामिद को तीन आने देती, कितने आने? तीन आने देती है, ताकि वो मेला घूमकर आए। हामिद अन्य बच्चों के साथ मेला जाता है। सब बच्चे मिठाई लेते हैं, खिलौना लेते हैं, लेकिन जो हामिद होता है वो मिठाई खिलौना कुछ नहीं लेता, वो एक ज़रूरी चीज़ लेता है। वो ज़रूरी चीज़ क्या होता है पता है? रसोई घर में काम आने वाला चिमटा। अब रसोई घर में काम आने वाला चिमटा क्यों लेता है हामिद पता है? क्योंकि हामिद की जो हामिद ने अपने दादी को देखा था कि दादी जब भी रोटी बनाती है तो हाथ से हाथ से रोटी को निकालती है, जिससे उसका हाथ जल जाता था। तो हामिद ना अपनी दादी की इस प्रॉब्लम को देखते हुए, सह-, सहानुभूति दिखाते हुए वो जो भी पैसा उसकी दादी दी थी उसको क्या लाया? चिमटा लाया। क्या लाया? चिमटा। अपनी बूढ़ी दादी के लिए एक वह चिमटा खरीदा।
अब यह कहानी हमको क्या दर्शा रही है, देखो मैं सिंपल से बता रहा हूँ। ईदगाह कहानी में एक आठ वर्ष का बालक था जिसका नाम हामिद था। हामिद के माता पिता इस संसार से गुजर गए थे। हामिद की एक दादी थी, दादी का नाम अमीना था। अचानक कुछ दिन बाद ईद का त्यौहार आता है, लेकिन दादी के पास पैसे नहीं थे। दादी किसी भी तरह अपना और हामिद का भरण पोषण करती थी। बस जितने भी बच्चे थे ईद के दिन हामिद के आसपास जितने भी दोस्त थे सब ईद के दिन घूमने के लिए जाते थे, अच्छा अच्छा खाते थे, कपड़ा पहनते थे, लेकिन हामिद के पास पैसे नहीं थे। तो उसका दादी उसको दो तीन आना दी थी, लेकिन हामिद ना उसका ना बिल्कुल खर्चा नहीं किया, अपने खाने के लिए पीने के लिए कुछ भी नहीं लिया। वो ना सिर्फ अपने दादी के प्रॉब्लम को देखते हुए चिमटा खरीदा, क्योंकि उसकी दादी रोटी बनाते वक्त उसके हाथ जल जाती था, जल जाता था। तो हामिद इस कहानी में क्या दर्शा रहा भाई, हामिद सिर्फ आठ वर्ष के, आठ वर्ष में वो इतना परिवक परिपक्वता परिपक्वता एकदम समझदारी के साथ काम किया, उसके अंदर संवेदनशीलता को दर्शाता है। इसका कारण था कि समय और निर्धनता हामिद को कम उम्र से बच्चों से ज़्यादा समझदार बना दिया। देखो भाई, आप भी समझते हो, यदि आपका उम्र कम है और आपके घर में बहुत प्रॉब्लम है, आप बहुत गरीब है, आपके पिता बहुत मेहनत करते हैं और आपका उम्र कम है और आप इस बात को समझते हो ना, तो कम उम्र में यार आप अन्य अमीर लोगों के बच्चों से ना ज़्यादा समझदार हो जाते हो। ऐसी हामिद ने समझदारी का गुण दिखाया, संवेदनशीलता का गुण दिखाया। तो ये था ईदगाह का स्टोरी। अपने शब्दों में लिख सकते हो भाई। कहानी के तत्व के आधार पर ईदगाह का समीक्षा कीजिए, सेम वही है। ईदगाह कहानी का सारांश लिखिए, ईदगाह कहानी का सार लिखिए, ईदगाह ना कहानी की कथुआ, मतलब ईदगाह के बारे में कुछ भी लिखिए तो आपको बस ये स्टोरी लिखना है बस, और कुछ नहीं करना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखे, देखो ईदगाह में मुंशी प्रेमचंद्र समाज को क्या संदेश देना चाहता है ईदगाह में। तो ईदगाह कहानी आप पढ़े ना, क्या था ईदगाह कहानी में? ईदगाह कहानी में हामिद नाम का एक लड़का था आठ साल का, जो काफ़ी समझदार था, अपने उम्र के बच्चों से काफ़ी समझदार था। क्यों? क्योंकि वो गरीबी में ज़िंदगी जी है, उसके माँ बाप गुजर गए थे, कम उम्र में वो समझदार बन गया। तो ईदगाह कहानी मुंशी प्रेमचंद समाज को बस यही शिक्षा देना चाह रहा है कि आप भाई, आपके घर में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप उसको समझिए, निपटाने की कोशिश कीजिए, समझदारी दिखाइए। बस इसी के बारे में मुंशी प्रेमचंद बता रहा है। अभी जो स्टोरी पढ़े ना ईदगाह का, उसके बारे में क्या आप सीखे हो ये बस यहाँ पर लिखना पड़ेगा। बड़ों का आदर करना चाहिए, सम्मान करना चाहिए, ये सब लिख सकते हैं। किसी भी तरह से मैं यूनिट वन का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दिया हूँ। उम्मीद है यार वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे। और यहाँ से चालू होता है यूनिट टू, तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में यहाँ पर मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट करिए कि वीडियो आपको कैसे लगा।